हेलो फ्रेंड्स, आजकल आपके घर में भी बारिश की वजह से सीलन वगैरह हो रखी होगी और उसकी वजह से क्या होता है कि थोड़ी सी स्मेल घर में रह जाती है, थोड़ी या तो कपड़ों में से आ रही होती है या वॉल में से आ रही होती है। ऐसे ही हाल हमारी किचन का भी है। किचन में भी आपने नोट करा होगा कि छोटी-छोटी सी जो मक्खियाँ सी होती हैं, पता नहीं कहाँ से आ जाती हैं और वो इधर-उधर उड़ती हुई सी दिखती रहती हैं सीलन की वजह से। तो उसको हम कैसे ठीक करें? हम काफ़ी कुछ करते हैं अपनी किचन में कि क्लीनिंग के उसके लिए, लेकिन फिर भी मतलब थोड़ी देर साफ़ करने के बाद फिर से हमको वो मक्खियाँ सी दिखने लग जाती हैं। तो उसको हम किस तरह से मतलब आ, क्या चीज़ यूज़ करके हम उसको ठीक कर सकते हैं, तो वो मैं आपको जानकारी देती हूँ।
तो यहाँ पर हमने एक कपड़ा ले लिया है, साफ़ सुथरा साफ़ कपड़ा ले लीजिए। उसको हम क्या करेंगे, उसको हम थोड़ा सा गीला कर लेंगे। मतलब जब आपको किचन आपकी साफ़ करनी है तो हल्का सा गीला कर लीजिए। ये हमने लिया है steri clean, ये Modicare का steri clean है जो कि आपके किचन को साफ़ करने का काम करेगा। इससे आप अपने घर में पोछा भी लगा सकते हैं और बहुत सारी क्लीनिंग आप इससे कर सकते हैं। अब ये जो आपने कपड़ा लिया है उसमें आप थोड़ा सा steri clean लगा लीजिए। आप ऐसा भी कर सकते हैं कि एक मग में इसको डाल लिया, पानी में डाल लिया और उसमें ही कपड़ा निचोड़ के पूरे में ही लगा लिया। अब इससे आप अपने घर की सारी क्लीनिंग कर सकते हैं और अपने किचन को पूरा साफ़ कर सकते हैं। इससे क्या होगा कि जो आपकी किचन में छोटी-छोटी जो मक्खियाँ सी आ रही हैं वो आना बंद हो जाएंगी। मतलब आपको जो बार-बार परेशानी होती है कि किचन में मक्खियाँ आ रही है, मक्खियाँ आ रही है, तो वो आपकी काफ़ी हद तक ठीक हो जाएंगी। और ये, ये आपको किसी भी तरह से हार्म नहीं पहुंचाएगा। मतलब आप इसको किचन में भी आराम से यूज़ कर सकते हैं, आप अपने पोचे की बाल्टी में इसको यूज़ कर सकते हैं या और भी क्लीनिंग का जो काम है आप इससे आसानी से कर सकते हैं।
इसको आप किसी स्प्रे बोतल में भी डाल के यूज़ कर सकते हैं कि जहाँ भी आपको लगता है कि यहाँ पर स्मेल है, मक्खियाँ हैं,
वहाँ पर आपको इजीली इसको स्प्रे कर सकते हैं। उससे क्या होगा कि एक तो वहाँ पर जो भी तरह के जर्म्स होंगे वो मर जाएंगे और साथ ही आपको एक अच्छी सी स्मेल आपको घर में आ, मिलेगी।
आप इसको सैनिटाइज़ के रूप में भी यूज़ कर सकते हैं और साथ ही अगर आपके घर में या कहीं भी पानी इकट्ठा होता है आपके आसपास में, तो आप उसमें एक ढक्कन इसको डाल दीजिए, वहाँ पर जो जर्म्स हैं वो भी मर जाएंगे। तो ये पूरी तरह आपको
जर्म्स फ्री करने में मदद करेगा। तो आप भी यूज़ करिए क्योंकि आजकल सीलन बहुत है और बच्चों के टॉयज़ वगैरह भी आप इसको आसानी से साफ़ कर सकते हैं। तो बिना किसी परेशानी के आप इसको अपने घर में लाइए और यूज़ करिए। मिलते हैं अगली वीडियो में। Okay, thank you.